हेलो डियर स्टूडेंट्स, करते हैं question number five of section B. Question कह रहा है a swimmer reaches the other bank of a flowing river exactly opposite to the starting point. तो एक swimmer है, वो यहाँ से शुरू करता है और एग्जैक्टली अपोजिट पॉइंट पे पहुँच जाता है स्विम करके। If he was swimming at two kilometre per hour while maintaining 150 degree with the flow, तो रिवर का फ्लो इस डायरेक्शन में हो रहा है, तो रिवर का फ्लो हमने वी एफ मान लिया। रिवर की विड्थ वन किलोमीटर हमको गिवन है और जो swimmer है वो फ्लो से 150 डिग्री पे स्विम कर रहा है, मतलब अपस्ट्रीम स्विम कर रहा है, ठीक है। अब होगा क्या, अगर swimmer में swimmer ऐसे ही स्विम करे तो ऐसे पहुंचेगा, क्योंकि वाटर जो है वो उसको कुछ इस डायरेक्शन में धकेल देगा। तो वो अगर ऐसे स्विम करेगा तो इधर पहुंचेगा, अगर वो कुछ अपस्ट्रीम स्विम करेगा, ऐसे स्विम करेगा, तब जाके वो जहाँ से स्विम करना उसने शुरू करा था उसके जस्ट अपोजिट एंड पे पहुंचेगा। कब? जब वो अपस्ट्रीम स्विम करे तब, ठीक है। तो ये अपन को गिवन है कि उसकी जो swimmer की जो स्पीड है वो टू किलोमीटर पर आ रहा है और वो अपस्ट्रीम है और वो फ्लो की, ये फ्लो की डायरेक्शन है इधर, फ्लो के साथ उसकी जो वेलोसिटी का एंगल बन रहा है वो 150 डिग्री है, ठीक है। तो ये वाला एंगल हो जाएगा 90 डिग्री आपके पास, तो ये जो बचा हुआ एंगल होगा ये होगा 60 डिग्री, टोटल हो जाएगा 150 डिग्री। इतनी बात समझ में आई आपको? अगला पॉइंट क्वेश्चन कर रहा है the time taken by to cross the river. अब इसको क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा, तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो टाइम क्या होता है, देखो टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब एक बात गांठ मार लो कि अगर मैंने ये वाला डिस्टेंस लेना है ना, तो मैंने स्पीड भी इसी डायरेक्शन वाली लेनी है, बस खत्म हो गया क्वेश्चन, और कुछ भी नहीं करना होता, ठीक है। अब इस डायरेक्शन में स्पीड गिवन है क्या तुमको? नहीं। इस डायरेक्शन में गिवन है क्या? हाँ गिवन, तो उसका यहाँ कंपोनेंट लो ना यार, खत्म बात। तो डिस्टेंस कितना? वन, वन क्या किलोमीटर। स्पीड, स्पीड अगर मैं ये वाला डिस्टेंस ले लूँ तो स्पीड भी इधर इसी डायरेक्शन में चाहिए मुझे। इधर टू किलोमीटर है तो यहाँ कंपोनेंट कितना हो जाएगा? टू कॉस सिक्सटी, तो यहाँ पे आ जाएगा अपने पास टू कॉस सिक्सटी, ठीक है। टू की जगह टू आ गया, cos sixty one by two solve करेंगे, वन आवर अपना आंसर। बोलो समझ में आया ना? Thank you.